Hello everyone, again welcome back to my channel. So guys, इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं ऐसे फाइव बेस्ट इंटरडे स्टॉक के बारे में, जिनको हम कल यानी 16 अप्रैल के लाइव मार्केट में ट्रेड करके एक अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं बाइंग और शॉर्टिंग करके। उन सब स्टॉक के पीछे का proper analysis with stop loss and target मैं आप लोगों के साथ पूरा डिटेल्स में एक्सप्लेन करने वाला हूँ गाइस। तो आप लोग वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरा एंड तक देखिएगा ताकि आप लोग एक भी एनालिसिस मिस ना कर पाओ। हमारा जो पहला स्टॉक है वो है अदानी पोर्ट। अदानी पोर्ट का ये वन आवर का टाइम फ्रेम है गाइस। अगर आप लोग देखिएगा ये जोन मार्केट के लिए पहले रेजिस्टेंस जोन था, अभी मार्केट के लिए सपोर्ट जोन बन गया। मार्केट में पहला सपोर्ट यहाँ पर लिया और आज के डेट में कहीं ना कहीं मार्केट सपोर्ट लेवल के पास में आकर मुझे क्लोज कर दिया। अगर कल के दिन मार्केट इस सपोर्ट लेवल ब्रेक करके नीचे आता है तो हम लोगों को एक अच्छा खासा सेल साइड का मोमेंटम देखने के लिए मिल सकता है। हम लोग अदानी पोर्ट सेल कर सकते हैं one three zero eight point fifty rupees पर। ये फाइव रुपीज़ का ऐसा लगा के हम लोग ये तीनों टारगेट ईजिली प्लान कर सकते हैं। हमारे लिस्ट का जो दूसरा स्टॉक है गाइस वो है एक्सिस बैंक। एक्सिस बैंक का ये वन आवर का टाइम फ्रेम है गाइस। अगर आप लोग देखिएगा तो वन आवर में एक्सिस बैंक ने एक स्ट्रॉन्ग सा trade line support trade line formation किया है और आज के डेट में कहीं ना कहीं मार्केट ने सपोर्ट ट्रेड लाइन ब्रेक करके नीचे आकर भी क्लोज दिया। अगर मार्केट कल के दिन फ्लैट ओपन होकर थोड़ी नीचे आकर यहाँ पर होल्ड करके इस सपोर्ट लेवल को भी जो ब्रेक करता है तो हम लोगों को एक अच्छा खासा सेल साइड का मोमेंटम भी देखने के लिए मिल सकता है। एक्सिस बैंक हम लोग सेल कर सकते हैं one zero four eight rupees पर। ये फाइव रुपीज़ का ऐसा लगा के हम लोग ये तीनों टारगेट इजीली प्लान कर सकते हैं। हमारे लिस्ट का जो थर्ड स्टॉक है गाइस वो है भारती एयरटेल। भारती एयरटेल का वन आवर के टाइम फ्रेम है गाइस। अगर आप लोग देखिएगा तो वन आवर के टाइम फ्रेम में भारती एयरटेल एक स्ट्रॉन्ग से सपोर्टेड लाइन बनाया है। मार्केट में पहला सपोर्ट यहाँ पर लिया, दूसरा सपोर्ट यहाँ पर, और आज के डेट में कहीं ना कहीं ये थर्ड सपोर्ट है। अगर कल के दिन मार्केट ऊपर ही हॉरिजॉन्टल लाइन को जो ब्रेक करके एक भी और एटलीस्ट एक भी फिफ्टीन और फाइव मिनट का कैंडल क्लोज करता है और उसी फाइव और फिफ्टीन मिनट के कैंडल का जब ब्रेकआउट आता है तो हम लोगों को एक अच्छा खासा बाइंग मोमेंटम देखने के लिए मिल सकता है। भारती एयरटेल हम लोग मुझे बाई कर सकते हैं one two four six rupees पर। ये फाइव रुपीज़ का ऐसे लगा के हम लोग ये तीनों टारगेट इजीली प्लान कर सकते हैं। हमारे लिस्ट का जो फोर्थ स्टॉक है गाइस वो है डॉक्टर रेड्डी। ये डॉक्टर रेड्डी का वन आवर का टाइम फ्रेम है गाइस। अगर आप लोग देखिएगा तो वन आवर के टाइम फ्रेम में स्टॉक ने एक स्ट्रॉन्ग से सपोर्ट लेवल ब्रेक करके नीचे आकर क्लोज दिया है। और कल के दिन इस लेवल को भी ब्रेक करके मार्केट में नीचे आता है तो हम लोगों को एक अच्छा खासा सेलिंग साइड का मोमेंटम देखने के लिए मिल सकता है। हम लोग डॉक्टर रेड्डी सेल कर सकते हैं five nine eight two rupees पर। टेन रुपीज़ का ऐसा लगा के हम लोग को ये तीनों टारगेट इजीली प्लान कर सकते हैं। हमारे लिस्ट का जो फिफ्थ स्टॉक है गाइस वो है जे एस डब्ल्यू स्टील।
जे एस डब्ल्यू स्टील का वन आवर का टाइम फ्रेम है गाइस, अगर आप लोग देखिएगा तो मार्केट का पहले ये रेजिस्टेंस जोन था, मार्केट ने बच्चे ब्रेक करके इसे सपोर्ट लेवल सपोर्ट जोन बना दिया। अभी मार्केट का पहले सपोर्ट यहाँ पर लिया, दूसरा सपोर्ट यहाँ पर लिया आज की डेट में, और अगर कल के दिन में फ्लैट ओपन होगा मार्केट मुझे यहाँ पर आकर थोड़ी बहुत मुझे होल्ड करके मार्केट अगर ऊपर पीछे ब्रेकआउट करता है तो हम लोगों को एक अच्छा खासा बाइंग मोमेंटम देखने के लिए मिल सकता है। जे एस डब्ल्यू स्टील हम लोग बाई कर सकते हैं एट फाइव जीरो रुपीज़ पर, फोर रुपीज़ का ऐसे लगा के हम लोग तीनों टारगेट इजीली प्लान कर सकते हैं। दूसरा कंडीशन क्या हो सकता है, अगर मार्केट यहाँ पर मुझे फ्लैट ओपन होकर यहाँ पर आने के बाद थोड़ी बहुत मुझे होल्ड करके अगर नीचे ब्रेक डाउन करता है तो हम लोगों को एक सेल साइड का भी मोमेंटम देखने के लिए अच्छा खासा मिल सकता है गाइस। तो चलिए गाइस एक बार देख लेते हैं आज के डेट में मैंने जिन जिन स्टॉक को दिया था उसका परफॉर्मेंस एक बार चेक कर लेते हैं। पहले हमारे लिस्ट का जो पहला स्टॉक था वो था एशियन पेंट। मैंने बोला था एशियन पेंट अगर इस लेवल को मुझे ब्रेक करके नीचे आता है तो हम लोगों को एक अच्छा खासा सेल साइड का मोमेंटम देखने के लिए मिल सकता है। मार्केट मुझे पहली बात तो मार्केट मुझे गैप डाउन ओपन हुआ और फिर थोड़ा बहुत मुझे पुल बैक अगर जिन जिन लोगों ने भी इस रेड कैंडल पे बचे एंट्री लिया था उनका ये तीनों टारगेट इजीली अचीव हो गया। मतलब इसका जो दूसरा स्टॉक था आज का एसीएल टेक्नोलॉजी। एसीएल टेक्नोलॉजी में मैंने बोला था अगर मार्केट इस लेवल को मुझे ब्रेक करके नीचे आता है तो हम लोगों को एक अच्छा खासा सेलिंग साइड का मोमेंटम देखने के लिए मिल सकता है। और जिन जिन लोगों ने भी एसीएल टेक्नोलॉजी में सेल साइड का ट्रेड लिया था उन लोगों का ये तीनों टारगेट इजीली अचीव हो गया। हमारे लिस्ट का जो थर्ड स्टॉक था गाइस वो है हीरो मोटो को। हीरो मोटो ने भी सेम कंडीशन बनाया गाइस। अगर ये सपोर्ट लेवल ब्रेक करके मार्केट नीचे आता है तो मैंने बोला था एक अच्छा खासा सेल साइड का मोमेंटम देखने के लिए मिल सकता है। इसी स्टॉक ने भी हम लोगों को ये तीनों टारगेट इजीली अचीव कर दिया। हमारे लिस्ट के जो फोर्थ स्टॉक था गाइस वो था बजाज फाइनेंस। बजाज फाइनेंस ने कोई भी एंट्री नहीं बना गाइस। मैंने बोला था अगर इस लेवल को जो ब्रेक करेगा मार्केट अप साइड में तो हम लोगों को एक अच्छा खासा बाइंग मोमेंटम देखने के लिए मिल सकता था। इस पर्टिकुलर स्टॉक ने कोई भी ट्रेड नहीं दिया गाइस। हम लोगों को जो लास्ट स्टॉक था वो है अदानी एंटरप्राइज। इसने भी गाइस सेम सिचुएशन बना, मार्केट ने मुझे कोई एंट्री भी नहीं दिया। इस पर्टिकुलर लाइन को जब ब्रेक करेगा मार्केट तो मैंने बोला था एक अच्छा खासा बाइंग मोमेंटम हम लोगों को देखने के लिए मिल सकता था। मार्केट में गैप डाउन ओपन होकर होल्ड किया आज के डेट में, तो इसी पर्टिकुलर स्टॉक ने कोई भी एंट्री नहीं दिया। तो मैंने जो फाइव स्टॉक बोला था उनमें से थ्री स्टॉक ने एंट्री दिया और तीनों ने भी टारगेट अचीव कर दिया।